गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है अप्रैल 28, 2022 और हम लोग करने वाले हैं The Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी। एक बार ब्रीफ देखते हैं कौन कौन से टॉपिक करेंगे। तो फ्रंट पेज में जो न्यूज़ रहने वाली है वो पढ़ेंगे, उसके बाद पढ़ेंगे फोर जी नेटवर्क जो L W E, L W E का मतलब होता है लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म, तो उन एरिया में सरकार फोर जी नेटवर्क को चालू करने वाली है। No energy to NATO members, Russia ने एक ऐसा स्टेप लिया है जिसकी वजह से यूरोप के अंदर काफ़ी हलचल होने वाली है। वो स्टेप क्या है उसके बारे में बात करेंगे। National population Register यानी कि एनपीआर क्या होता है, ये एनआरसी से कैसे अलग होता है, ये थोड़ा हम लोग देखेंगे। Palm Oil Indonesia, भैया इंडोनेशिया ने कुछ ऐसे स्टेप लिए हैं या लेने वाला है थोड़े समय में जिसकी वजह से हमारी दाल में जो तड़का लगता था ना, वो तड़का थोड़ा सा फीका हो सकता है। क्या वो स्टेप लिया है उसको देखेंगे। Hydrogen energy and the future, ये आज का editorial सेक्शन है और <coughs> एकदम बना बनाया मेंस का ये आंसर आपको दिया हुआ है। कुछ मेहनत नहीं करना है, एज it is यहीं से कंटेंट आपके आंसर के अंदर आता है। ज़बरदस्त आर्टिकल है, इसको फ्यूचर के लिए आपने सेव भी कर लेना है, तो जब भी आप मेंस दोगे इसको जाकर ज़रूर देखना है। और कुछ Additional Articles उसके बाद आ, हमारे पास रहेंगे। तो बाद देख लेते हैं फ्रंट पेज पे कौन कौन सी न्यूज़ है। आ, तो पहली न्यूज़ हमारे यहाँ पे आती है, eleven die as the chariot touches live wire. बहुत ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ। आ, एक धार्मिक आ, एक प्रोसेशन निकाला जा रहा था तमिलनाडु के अंदर और वहाँ पे जो ऊपर खंबे पे जो तारें होती हैं ना बिजली की, तो उससे वो टकरा गया, आग लग गई और बिजली लगने से, करंट लगने से ग्यारह लोगों की मृत्यु हो गई। बहुत अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। States not passing on the fuel duty to cut people, cut to people. देखिए क्या रहता है, हमें ये पहले ही पता है कि जो डीजल पेट्रोल एविएशन फ्यूल होता है वो जीएसटी का पार्ट नहीं है, और जीएसटी हमारे पास तीन तरह की होती है। स्टेट जीएसटी होती है, सेंटर जीएसटी होती है और हमारे पास आईजीएसटी होती है। आईजीएसटी का मतलब ये होता है कि जो इंटर स्टेट ट्रेड होती है, है ना, उसके ऊपर लगाया जाता है। तो फ्यूल के ऊपर स्टेट अलग से ड्यूटी लगाता है, सेंटर अलग से लगाता है, जिसकी वजह से फ्यूल का प्राइस बहुत हाई हो गया है। थोड़े समय में पहले मैंने आपको बताया था, अगर हम लोग फ्यूल को अगर जीएसटी के अंदर इंक्लूड कर देते हैं तो आज के समय पेट्रोल का प्राइस जो है वो सिक्सटी फोर रुपीज़ होता है अगर जीएसटी में लगाते हो। जीएसटी में ना लगाने की वजह से भैया ये एक सौ बीस, एक सौ दस के आसपास चल रहा है। ये चीज़ हो गई। तो ये थोड़ा वैसे तो मोदी जी की एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट, इनका कहना है कि जो बीजेपी रूल्ड स्टेट हैं उन्होंने अपना टैक्स कम कर दिया है, वहाँ पे प्राइस कम है, जो नॉन बीजेपी स्टेट है वहाँ पे प्राइस हाई है एंड ऑल that, इस तरह की बातें उन्होंने बोली हैं। बट यहाँ पे कुछ Prelims के लिए हम क्वेश्चन देख सकते हैं। पहला तो आपको ये बताना है क्वेश्चन कि जो जीएसटी है वो मल्टीपल पॉइंट टैक्स है या फिर वो सिंगल पॉइंट टैक्स है, एक तो आपको ये बताना है, ठीक है, मल्टीपल पॉइंट है या सिंगल पॉइंट है। दूसरा आपको ये बताना है कि जो आईजीएसटी होता है जो इंटर स्टेट ट्रेड के अंदर में लगाया जाता है, इसे कौन कलेक्ट करता है, कलेक्ट करने के बाद वो किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट होता है।
ठीक है, क्या वो दोनों स्टेट के बीच में बराबर बराबर बांट दिया जाता है, या फिर वो उस स्टेट को दिया जाता है जो डेस्टिनेशन स्टेट है, या फिर इसको पूरी तरह से सेंटर रखती है, या फिर सभी में सेंटर में और दोनों स्टेट में बराबर बराबर बांटा जाता है। तो ये दो पॉइंट आपके Prelims के पर्सपेक्टिव से आपको यहाँ पे बताने हैं। ठीक है, थोड़ा सा टफ आपको लग सकता है लेकिन कोशिश करना बताने की। वाई कांट परवेलियन जो है बी रिलीज, ये सुप्रीम कोर्ट ने पूछा है। एक्चुअली ये uh, जब राजीव गांधी जी की असैसिनेशन हुआ था तो उसके केस में इनको जो है uh, इनको उम्र कैद की सज़ा मिली थी और इनको अभी कोर्ट में जो है वो तीस साल हो गए हैं इनको स्पेंड किए हुए। आ, हुआ ये कि तमिलनाडु की सरकार जो वहाँ पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, कैबिनेट की आप कह सकते हो, उन्होंने गवर्नर को ये बोला था कि आप इनको रिलीज़ कर दीजिए, क्योंकि गवर्नर के पास ये पावर होती है, वो किसी को रिलीज़ कर सकते हैं ना, पार्डन कर सकते हैं। तो उनको कहा था कि भैया वो ठीक है, तीस साल हो गए इनको जेल में पड़े पड़े, अब ये समय आ गया, आप इनको निकाल दीजिए, बुजुर्ग हो गए हैं एंड ऑल that. तो उन्होंने अपना कुछ आर्गूमेंट दिया था, लेकिन गवर्नर ने कहा नहीं, मैं इसको ये जो इस डिसीजन को जो है मैं वो प्रेसिडेंट के लिए रखूँगा। तो उन्होंने वो प्रेसिडेंट के पास भेज दिया। लेकिन हमारा जो आर्टिकल 161 है, आर्टिकल 161 कहता है कि भैया ऐसे केस में गवर्नर प्रेसिडेंट के पास भेज ही नहीं सकता, राइट। हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकता है, गवर्नर वापस से उसको स्टेट लेजिस्लेचर को भेज सकता है, कैबिनेट को भेज सकता है बेसिकली कि भैया इस पर थोड़ा सा ध्यान दे लीजिए। दोबारा से अगर कैबिनेट उसको बोलती है पास करने के लिए तो उसको पास करना पड़ता है, क्योंकि गवर्नर जो डिसीजन लेता है, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का डिसीजन, उसके ऊपर बाइंडिंग होता है। लेकिन इस केस में क्या किया, गवर्नर ने उसको प्रेसिडेंट को ट्रांसफर कर दिया, जो कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर प्रोविजन है ही नहीं। तो उसी केस में जो है सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को कहा है कि देखिए पहली बात तो ये चीज़ गलत हुई, ऐसा होना नहीं चाहिए था, और ये जो आदमी है तीस साल से जेल में पड़ा हुआ है, आप इसको निकाल दीजिए, क्योंकि बहुत सारे कन्विक्ट ऐसे हैं हमारे कंट्री में जिनको उम्र कैद की सज़ा मिलती है और वो बीस साल के बाद उनको रिहा कर दिया जाता है जेल से। हालांकि वो बेल पे अभी बाहर है, लेकिन वो पूरी तरह से उनको रिलीज़ नहीं किया गया है। तो ये थोड़ा सा मामला यहाँ पे देख सकते हो। पार्डनिंग पावर के बारे में ऑलरेडी हम लोग कई बार बात कर चुके हैं, आ, लेकिन रिमिट कर सकते हैं, है ना, वो कम्यूट कर सकते हैं, वो सारी सारी चीज़ें हैं। Supreme court fixes final sedition. Sedition के बारे में कल हम लोगों ने अच्छी खासी बात किया था, 124 A article of our IPC, तो दोबारा से इसको रिपीट करने का कोई फ़ायदा है नहीं। आ, तीन म्यूनसिपैलिटी को जो I N C R के अंदर, मतलब दिल्ली के अंदर उनको आ, कानून बना के जो है एक बना दिया गया, तो ये मामला काफ़ी समय तक चलता रहा, काफ़ी हंगामा हुआ इसके मामले में। थोड़ा सेंटर स्टेट रिलेशनशिप के बारे में देखना चाहो तो देख सकते हो, अदरवाइज़ कोई खास इंपॉर्टेंट है नहीं। आ, ये तो ऐसा हमारे कोई काम का नहीं है। आ, दिल्ली से जो पुराने आर्टिस्ट थे बहुत सारे, आ, उनके मकान खाली करवाए जा रहे हैं जहाँ पे वो रह रहे थे सरकारी क्वार्टर वगैरह में, है ना, वो थोड़ा पढ़ना है तो आप उसको पढ़ सकते हो। Loud speaker remove from the religious sites in UP. Uttar Pradesh में आ, मंदिरों से, मस्जिद से, गुरुद्वारे वगैरह से जो बड़े बड़े लाउड स्पीकर थे वहाँ से लाउड स्पीकर हटा दिए गए हैं और बहुत सारी जगह से उनका वॉल्यूम कम करवा दिया गया है। तो ये काफ़ी समय से न्यूज़ में चल ही रहा था कर्नाटका में, यूपी वगैरह में, तो ये डिसीजन फाइनली ले लिया गया है। बाकी देखिए सुप्रीम कोर्ट ने बार बार अपनी कई सारे वर्डिक्ट में कह चुकी है पास्ट में कि ये जो मंदिर, मस्जिद या रिलीजियस साइट्स के ऊपर जो लाउड स्पीकर बजाया जाता है ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। बहुत बार सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये कहा जा चुका है कि कोई भी कानून इसकी परमिशन नहीं देता, लेकिन उसके बाद भी चल रहे थे, पता नहीं क्यों। एनी एनीवेज बढ़ते हैं पहले टॉपिक के ऊपर। कहता है Russian stops gas supply to you to NATO nations. देखिए थोड़ा आपको मैं बताता चलूँ, थोड़ा मैप वर्क देख कर लेते हैं आज। uh, देखिए यहाँ पे आपका हो जाता है रशिया, ये है रशिया, और इसके साइड में हो जाता है यहाँ पे यूक्रेन। यूक्रेन का जो है एक जगह है, इसे कहते हैं यहाँ पे क्रीमिया। क्रीमिया को 2014 में रशिया ने अनेक्स कर लिया था, है ना, ये हमें पता है। यहाँ पे यूक्रेन का एक, रशिया का बहुत बढ़िया दोस्त है जिसे कहा जाता है बेलारूस, है ना। ये बेलारूस वाले जो लीडर हैं और पुतिन भाई साहब का एकदम चड्डी बड्डी यार हैं, ये दोनों हैं। थोड़ा सा बेलारूस से आगे जाओगे तो यहाँ पे कंट्री पड़ता है जिसे कहते हैं पोलैंड। पोलैंड और यूक्रेन के बहुत ही अच्छे गहरे रिश्ते हैं। इवन यूक्रेन से बहुत सारे लोग, मिलियंस ऑफ लोग जो हैं वो पोलैंड के अंदर ही इस समय as a refugee, as a जो है वो आए हुए हैं। और वैसे भी पोलैंड के अंदर बहुत बड़ी यूक्रेन की पॉपुलेशन पहले से रहती भी है। वो सारी सारी चीज़ें हो गई। यूक्रेन से जैसे थोड़ा आप नीचे की तरफ जाते हो तो यहाँ पे कंट्री पड़ती है रोमानिया, और रोमानिया से थोड़ा आप नीचे जाओगे दोस्तों यहाँ पे कंट्री पड़ती है बुल्गारिया। तो ये जो दो कंट्री हैं वो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। थोड़ा अगर आग, आप आगे बढ़ें तो पोलैंड से थोड़ा आगे जाओगे तो यहाँ पे है जिसे कहा जाता है engine of Europe, which is Germany. Germany से थोड़ा आगे बढ़ोगे तो यहाँ पे आपका हो जाता है फ्रांस, है ना। और फ्रांस से थोड़ा आप आगे जाओगे, आगे आपका बढ़ जाता है स्पेन, और स्पेन से थोड़ा आगे जाओगे यहाँ पे आपका हो जाता है पोर्तुगल। एक तो ये चीज़ें हो गई। जर्मनी से थोड़ा सा आप अगर लेफ्ट में यहाँ पे जाते हो, ठीक है, ये कंट्री पड़ती है आपका नीदरलैंड। और ये कंट्री कौन सा है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे क्या? फटाफट बताओ तो बात का मज़ा ही आ जाएगा। अब देखिए ये तो चीज़ें हो गई कंट्रीज़ के बारे में। यहाँ पे आपका कंट्री आ जाता है जिसे कहते हैं फिनलैंड। फिनलैंड ने को भी रशिया ने धमकी दिया हुआ है, अगर तुम नाटो को ज्वाइन करने की कोशिश करोगे तो भैया तुम्हारा नंबर भी आएगा, अगला नंबर तुम्हारा ही है। खैर उसके बाद यहाँ पे कंट्री आ जाती है जिसे कहते हैं एस्टोनिया। थोड़ा एस्टोनिया से आप नीचे जाओगे तो यहाँ पे कंट्री आपकी आ जाती है लातविया, ठीक है, लातविया। और लातविया से थोड़ा नीचे आओगे, ये कंट्री एक पड़ता है यहाँ पे, ये आप मुझे बताओगे कौन सा कंट्री है, ठीक है जी। तो दो सवाल पूछे आपसे, एक तो ये वाला, सॉरी कहाँ गया ये, एक तो हाँ जी, तो एक तो ये वाला कंट्री आपको बताना है और ये बताना है जो लातविया से बिल्कुल नीचे है और बेलारूस के साथ इसकी बाउंड्री शेयर करता है। तो ये तो पूरे का पूरा मामला चल ही रहा था। अब इसमें रशिया, ये जो जितनी मोस्टली कंट्री हैं यहाँ पे अपनी ऑयल की डिमांड के लिए, नेचुरल गैस की डिमांड के लिए रशिया के ऊपर डिपेंड करते हैं।
और अभी क्योंकि यूक्रेन के साथ उनका क्राइसिस चल रहा है तो इन सभी कंट्री ने रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाए हुए हैं। रशिया काफ़ी समय से इनको बोल रहा था, क्योंकि सैंक्शन की वजह से क्या हुआ ना कि जो रशिया की करेंसी वो काफ़ी डाउन जा रही थी। तो रशिया ने इनको कहा कि मैं अभी अपने ऑयल के लिए डॉलर में पेमेंट लूँगा ही नहीं भैया, मुझे तो रूबल में पेमेंट चाहिए, क्योंकि मुझे अपना रूबल स्ट्रॉन्ग करना है। जिस भी कंट्री की डिमांड होती है वो स्ट्रॉन्ग हो जाती है करेंसी। ये पूरे का पूरा मामला था। पोलैंड ने कहा कि नहीं भैया, मैं तो करूँगा डॉलर में ही, लेना है तो लो, नहीं लेना है तो मत लो। रशिया ने कहा ठीक है भैया, तुम अगर ज़्यादा हवाबाजी में आ रहे हो तो ठीक है, हम, मैं आपको कंट्रोल कर सकता हूँ, क्योंकि आपको मैं, ये दो कंट्री हैं बुल्गारिया और पोलैंड, तो इनकी नेचुरल गैस की उनकी उन्होंने बंद कर दिया है, तो भैया हम आपको नेचुरल गैस देंगे ही नहीं, ठीक है। तो ये किया क्यों गया? कुछ एक्सपर्ट का कहना है कि पोलैंड ये रशिया इसीलिए कर रहा है ताकि जो ये यूरोपियन कंट्रीज़ हैं इनके बीच में जो भाईचारा है उसको तोड़ा जा सके, ताकि कुछ कंट्री जो है रिवोल्ट कर सकें, उनके अगेंस्ट में जा सकें। कुछ लोगों का ये कहना है, लेकिन फ़िलहाल तो ऐसा होता नज़र नहीं आ रहा है। आ, बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जो इस समय इनकी हेल्प करने को तो बिल्कुल तैयार हैं। तो वो जो है थोड़ा सा बस यहाँ पे मामला बनता है नाटो वगैरह का, बाकी चीज़ें हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। कल हम लोगों ने दो क्वेश्चन किए थे, which of the following taxes are abolished by the goods and services tax, कौन सा हम लोगों ने यहाँ पे आ, कर दिया है, corporate tax, property tax, VAT and all of the above. देखिए वैट तो हमारे पास पहले था तो डेफिनेटली इसको तो अबोलिश कर दिया गया। कॉरपोरेशन टैक्स क्या होता है, प्रॉपर्टी टैक्स क्या होता है, क्या ये डायरेक्ट टैक्स थे या इनडायरेक्ट टैक्स थे, ठीक है। मैंने देखा कई सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने आंसर नहीं दिया है, जिन्होंने कई सारे स्टूडेंट ने आंसर यहाँ पे दिया हुआ है। VAT basically value added tax, actually जो जीएसटी होता है ना ये सिर्फ वैट ही होता है, वैट से बिल्कुल भी अलग नहीं होता है। फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि इस नए जीएसटी के अंदर देखिए दोनों वैल्यू एडेड है ना, इस जीएसटी के प्रोविज़न के अंदर जो है वो आ, उसको लार्ज स्केल पे जो है इंडियन स्केल पे उसको कर दिया गया है, ठीक है। प्रॉपर्टी टैक्स को भी हम लोगों ने अबोलिश कर दिया है, कॉर्पोरेट टैक्स को भी हम लोगों ने, कॉर्पोरेशन टैक्स अलग होता है, कॉर्पोरेट टैक्स अलग होता है, ठीक है। कॉर्पोरेट टैक्स दोस्तों एक डायरेक्ट टैक्स होता है, ठीक है, और प्रॉपर्टी टैक्स भी एक तरह का डायरेक्ट टैक्स होता है। जब आप प्रॉपर्टी रखते हो किसी एक लिमिट से ज़्यादा तो आपके ऊपर वो भी टैक्स लगाया जाता है, तो ये भी एक तरह का आपके पास पर्सनल इनकम टैक्स जैसा ही होता है, है ना, आपकी प्रॉपर्टी के बेसिस पे होता है। हाँ, वैट को हम लोगों ने अबोलिश कर दिया क्योंकि वैट तो बिल्कुल जीएसटी के जैसा ही होता है। जीएसटी एक्चुअली वैट ही होता है, अलग भी नहीं होता है, सिर्फ वो बड़े लार्जर स्केल पे होता है। Which of the following tax is imposed in the central government but the state government collects it, तो वही है, वो हमारा स्टैम्प ड्यूटी होता है, ठीक है। वैट तो स्टेट के द्वारा ही लगाया जाता है, स्टेट उसको अपने पास रखते हैं। इनकम टैक्स जो है आपका पर्सनल इनकम टैक्स होता है, कॉर्पोरेट टैक्स भी आपका जो है वो आपका जो है इनकम टैक्स ही होता है एक तरह का, लेकिन ये जो इनकम होती है वो कॉर्पोरेट्स की इनकम होती है, इंडिविजुअल इनकम नहीं होती है। स्टैम्प ड्यूटी हमारे लक्ष्मीकांत में भी सेंटर स्टेट रिलेशनशिप में ये टॉपिक दिया हुआ है, तो वहाँ से भी आप इसको कर सकते हो, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, plan for the four G upgrade in N W area, जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म एरिया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ये जो आपको रेड येलो थोड़ा सा नज़र आ रहा है ना, ये थोड़े से जो खासकर जो ज़्यादा डार्क रेड वाले हैं, जैसे दंतेवाड़ा, वो छत्तीसगढ़ में कुछ डिस्ट्रिक्ट वगैरह पड़ती हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टेड है नक्सलिज्म से, राइट।
तो इन एरियाज़ में क्या है ना, अभी तक टू जी चल रहा था, फोर जी नेटवर्क वहाँ पे आ ही नहीं पा रहा था। बहुत सारे रीज़न यहाँ पे हो सकते हैं, वो इंटीरियर एरिया है, फॉरेस्ट एरिया है, वहाँ पे सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स भी हैं, तो फोर जी नहीं आ रहा था। तो फिलहाल सरकार ने क्या किया, बी एस एन एल को ये जिम्मेदारी दी है और कुछ पैसा भी सरकार ने वहाँ पे अलॉट किया है, आ, मतलब दो ढाई हज़ार करोड़ के लगभग, कि आप यहाँ पे फोर जी नेटवर्क को चालू कीजिए, इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाइए। तो वो जो है चीज़ें यहाँ पे होने वाली हैं, क्योंकि देखिए जब कम्युनिकेशन होता है, नेटवर्क की समस्या दूर होती है, इंटरनेट आपके पास आता है, तो बहुत सारी चीज़ें इकोनॉमिक डेवलपमेंट में बहुत ज़्यादा वहाँ पे हेल्प हो सकती है। उसके अलावा सरकार ने और भी बहुत सारी स्कीम चला रखी हैं इन एरियाज़ में नक्सलिज्म को कम करने के लिए, जो ऑपरेशन समाधान, ग्रे हाउंड, सलवा जुदूम, पहले इसके बारे में हम लोग अच्छी खासी बात कर चुके हैं, तो बार बार क्योंकि ये टॉपिक से रिलेटेड भी नहीं है ना इतना सच, ये हम लोग फोर जी से बात कर रहे थे। बट आपको मैं रिकमेंड करता हूँ कि आपके जो नोट्स हैं जी एस पेपर थ्री के इंटरनल सिक्योरिटी वाले, वहाँ पर आप जो है इन सारे टॉपिक को डेफिनेटली कवर करोगे। कौन कौन सी स्कीम ले रखी है, हर स्कीम के बारे में दो दो चार चार प्रोविजन आपको पता होनी चाहिए, उसकी कहानी क्या है पूरी, थोड़ा बहुत आप उसको जाके डेफिनेटली देख सकते हो। लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म की बात आती है तो मैंने कई स्टूडेंट को देखा, हाँ सर ये कहाँ शुरू हुआ था, नक्सलबारी में शुरू हुआ था। नक्सलबारी में तो शुरू हुआ था वेस्ट बंगाल के अंदर, लेकिन जब मैं पूछता हूँ क्यों शुरू हुआ था, तब मोस्टली बच्चे जो है वो इसका आंसर नहीं दे पाते हैं। तो ये फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन जानना कि कहाँ शुरू हुआ, कब शुरू हुआ, ये बहुत आसान सी चीज़ है। क्या आपको उसके पीछे की कहानी पता है, क्यों शुरू हुआ था, उस शुरू होने के पीछे आइडियोलॉजी कौन सी थी, इंटरनेशनल आइडियोलॉजी कौन सी है, डोमेस्टिक आइडियोलॉजी कौन सी है, कितने उसके फंक्शंस हैं, कौन कौन सी अलग अलग ब्रांचेज में वो डेवलप हुआ है, राइट। वो जो है कौन कितने उसमें डेमोक्रेसी के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं, अभी कितने लोग नहीं करते हैं, ये डायमेंशंस हमें पता होनी चाहिए। अगर आपको कोई टॉपिक पूरी तरह से अंडरस्टैंड करना है तो सिर्फ ये जानना कि नक्सलबारी में हुआ था, वेस्ट बंगाल में हुआ था, नाइनटीन सिक्सटीज़ में हुआ था, इतना हमारे लिए काफ़ी नहीं है। उसकी और ज़्यादा डीप आपको थोड़ा जानने की ज़रूरत पड़ेगी ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग के लिए, राइट। आगे बढ़ते हैं, birth death reporting to be automated. देखिए जो वैसे तो जो बर्थ और डेथ सर्टिफिकेट होता है ये स्टेट गवर्नमेंट का काम होता है, स्टेट गवर्नमेंट उसको अपने हिसाब से करती है। और सेंटर और एक हमारे पास एक्चुअली नेशनल लेवल पे भी होता है जिसे कहा जाता है सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम। तो इसके तहत जो बर्थ और डेथ रेट होता है उसको अभी क्या करेगी सरकार, अपडेट कर रही है। अपडेट उसमें मतलब हम लोग अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वगैरह का यूज़ करेंगे तो जब भी किसी हॉस्पिटल के अंदर कोई बच्चा पैदा होगा, उसकी डिलीवरी होगी या कोई डेथ होती है, रिपोर्टिंग होती है, तो ऑटोमेटिकली वो एकदम रियल टाइम में वो अपडेट हो जाएगा और हमारे पास बिल्कुल एग्जैक्ट पिक्चर हम उसको हमारी मिल जाएगी। तो ये जो आपका जो रजिस्टर, ये क्या है, जो सी आर एस है, जो कि सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम है, जिसमें लोग ये मेंटेन करते हैं रिकॉर्ड, ये it is run by the registrar general of India. और ये किसके अंदर काम करता है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर में ये काम करता है। और ये एक रजिस्टर भी मेंटेन करता है जिसे कहते हैं National population Register. तो इसमें इंडिया में जो रहने वाले लोग हैं उनकी बेसिकली जनसंख्या करता है। ये नॉर्मल जनसंख्या से थोड़ा अलग होता है। एन पी आर के अंदर हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा भी आगे बताऊंगा, खैर अभी तो इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो ये जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स जो है ना, ये सबसे पहले किसके अंदर करता है रजिस्टर, कौन सा कानून है, registration of birth and death act 1969, इसके तहत ये सारी सारी चीज़ें की जाती हैं। और आपको एक चीज़ और बता दूं कि इंडिया में ये जो कानून है इसके तहत बर्थ और डेथ जो रजिस्टर करवाना मैंडेटरी होता है। अगर आप नहीं करवाते हो तो इसका मतलब कानून का उल्लंघन कर रहे हो, ठीक है। इंडिया के अंदर अभी क्या चल रहा है, 2009 के अंदर इंडिया में जो बर्थ रेट का जो रजिस्ट्रेशन होता था वो कितना था 2009 के अंदर 81%, जो कि 2018 में बढ़ के कितना हो गया 89%, मतलब काफ़ी लोग यहाँ पे रजिस्टर करवाते हैं। उसके अलावा जो डेथ जो रजिस्ट्रेशन होती थी वो 2009 में सिर्फ और सिर्फ 66% होती थी, जो कि 2018 में बढ़ के अभी sixty eight पर, sixty eight, sixty, eighty six percent हो गई है। तो सरकार चाहती है कि आंकड़ा थोड़ा सा और अच्छा इंप्रूव हो, इसलिए सरकार हमारे सिविल रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन सिस्टम के अंदर चेंज करना चाहती है। और वो चेंज कैसे होगा, नई टेक्नोलॉजी के साथ होगा। टेक्नोलॉजी का मतलब मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ आपके आधार कार्ड की बात कर रहा हूँ, ठीक है, आपकी बायोमेट्रिक डेटा की बात कर रहा हूँ। तो National population Register होता क्या है, ये हमारी कंट्री में उन लोगों को काउंट करता है जो कि यूजुअल रेजिडेंट होते हैं। अभी आप बोलोगे सर यूजुअल रेजिडेंट का क्या मतलब होता है? यूजुअल रेजिडेंट का मतलब ये होता है कि जो आदमी हमारे कंट्री में पिछले किसी लोकल एरिया में छः महीने से रह रहा होगा या फिर अगले छः महीने में रहने का प्लान कर रहा होगा, उसे कहा जाता है usual resident of the country. अब आपको एक चीज़ बताता चलो कि यहाँ पे ये सिर्फ और सिर्फ सिटीज़न नहीं होते हैं, ये कोई फॉरेनर्स भी हो सकते हैं जो कि इंडिया में छः महीने से रह रहे होंगे, ठीक है। तो ये तो ये हमारे नॉर्मल सेंसस जैसा नहीं है। सेंसस में हम लोग इंडियन सिटीज़न की बात करते हैं, यहाँ पे हम लोग सभी की बात करते हैं। और ये एनआरसी जैसा भी नहीं है, है ना, एनआरसी अलग है जो कि आसाम के अंदर किया गया था, वो सिर्फ सिटीजन्स की बात करता है। एनआरसी ये फाइंड आउट करने की कोशिश करता है कि इंडियन सिटीजन कौन है और जो बांग्लादेश इधर से आए हैं, जो आउटसाइडर आए हैं वो कितने हैं। लेकिन एनपीआर सबको काउंट करता है जो छः महीने से रह रहे हैं। इसके करने का पर्पज़ ये होता है कि जो सरकारी सुविधाएं होती हैं वो लोगों तक पहुंच सकती हैं जो कि इंडिया के अंदर रह रहे हैं। वो जो है थोड़ा सा इसका एक है। 2010 में हम लोग एक्चुअली जब 2011 का सेंसस हुआ था तो तब हम लोगों ने पहली बार एनपीआर को किया था 2010 में, तो 2011 के सेंसस को कंबाइन करके। फिर 2015 में उसमें अंदर थोड़ा बहुत अपडेट किया गया, तो हर 10 साल के बाद एक्चुअली एनपीआर को अपडेट किया जाता है। तो अभी 2021 का जो सेंसस होगा उसकी रिपोर्ट आएगी, तो उसमें हम लोग एनपीआर भी कर रहे हैं। तो वो जो है थोड़ा सा मामला आपको यहाँ पे देखने वाली बात बनती है। लेकिन आप कन्फ्यूजन मत नहीं होना चाहिए, एनपीआर जो है एनआरसी से डिफरेंट होता है। और ये जो एनपीआर किया जाएगा ये आसाम के अंदर नहीं किया जाएगा, क्योंकि आसाम के अंदर ऑलरेडी हम लोग एनआरसी कर चुके हैं, पहली बात ये। तो एनआरसी के अंदर सिर्फ इंडियन सिटीजन की बात होती है और एनपीआर के अंदर सिटीजन और नॉन सिटीजन दोनों की बात होती है जो कि छः महीने से यहाँ पे रह रहे हैं, ठीक है। वो अपना उनका आधार कार्ड लिया जाएगा, वोटर आईडी कार्ड यहाँ पे अभी शायद नहीं लिया जाएगा, सिर्फ आधार कार्ड जिससे जो है आपका काम चल जाएगा, या कोई और डॉक्यूमेंट आपके पास होगा तो उससे भी काम चल जाएगा। Indonesia palm oil export ban, ये एक बहुत ही ज़बरदस्त न्यूज़ है। यहाँ पे न्यूज़ ऐसी है भैया, देखिए पाम ऑयल की जब हम लोग बात करते हैं, इंडोनेशिया जो है दुनिया का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है पाम ऑयल का। सिर्फ प्रोड्यूसर ही नहीं, वो सबसे बड़ा एक्सपोर्टर भी है और वो सबसे बड़ा कंज्यूमर भी है।
तो ठीक है, कोई बात नहीं। बात यह है कि इंडिया जो है वो बहुत बड़ी मात्रा में पाम ऑयल इंपोर्ट करता है इंडोनेशिया से। एक्चुअली इंडोनेशिया और मलेशिया ये दो कंट्री मिलकर दुनिया का 90 परसेंट जो है पाम ऑयल प्रोड्यूस करती हैं। तो पहली बात यह कि पूरी दुनिया पाम ऑयल के लिए इनके ऊपर डिपेंड करती है। लेकिन समस्या ये खड़ी हो गई कि अभी इंडोनेशिया ने अनाउंस किया है कि वो भैया मार्च अप्रैल 28 से आ, मतलब अभी कुछ समय में ये जो एक्सपोर्ट करते हैं पाम ऑयल का उसको बैन कर दिया है। मतलब हम लोग एक्सपोर्ट नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि उनकी इंटरनल डोमेस्टिकली पाम ऑयल की कमी हो गई है, शॉर्टेज हो गई है और वहाँ पे बहुत महंगा महंगा भी हो गया। तो उन्होंने अपनी डोमेस्टिक प्रॉब्लम को दूर करने के लिए एक्सपोर्ट को बैन कर दिया। अब उन्होंने जब एक्सपोर्ट को बैन किया तो हो हल्ला हो हल्ला हो गया। देखिए दुनिया में जो है इस समय पूरी वर्ल्ड एक्चुअली पाम ऑयल के लिए इन कंट्री के ऊपर डिपेंड करती है। और क्या है ना, देखिए जैसे उन्होंने कहा कि सिर्फ पाम ऑयल के डिपेंड ही नहीं करती है, बल्कि कई कंट्रीज तो ऐसी हैं जो कि इनके ऊपर इतना डिपेंड है वो कहीं और से वो इंपोर्ट भी नहीं करती है। देखिए पहले मैंने आपको बताया कि 90 परसेंट जो वो रहता है दुनिया में की अगर मैं बात करूँ तो चार सबसे इंपॉर्टेंट ऑयल होते हैं वेजिटेबल ऑयल जो हम लोग खाना बनाने के लिए यूज़ करते हैं। सबसे पहले नंबर पे आता है आपका पाम, फिर आता है आपका सोयाबीन, फिर आता है आपका रेपसीड जिसे हम लोग कनोला कहते हैं, और फिर आता है आपका सनफ्लावर। ठीक है, दुनिया के जितनी भी पाम ऑयल होता है उसका 60 परसेंट वो कहाँ से आता है? सिर्फ और सिर्फ इंडोनेशिया से आता है। तो भैया जब पूरी दुनिया इनके ऊपर इतना डिपेंड करती है तो डेफिनेटली फ़र्क तो पड़ेगा ही। लेकिन दुनिया से फ़र्क से ज़्यादा हमें किसका फ़र्क पड़ता है कि ऐसा हुआ क्यों, ये ग्लोबल प्राइसेस इतने हाई क्यों हो गए हैं? और सिर्फ पाम ऑयल के नहीं, सोयाबीन के और दूसरे ऑयल के भी हो गए हैं। इसका रीज़न है, इसका रीज़न ये है कि डिमांड बढ़ गई है और सप्लाई कम हो गई है। जैसे सोयाबीन का जो प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है वो होता है अर्जेंटीना के अंदर, और अर्जेंटीना में इसकी प्रोडक्शन कम हो गई क्योंकि वहाँ पे कुछ ड्रोट वगैरह सिचुएशन बन गया था। उसी तरह से जो कनोला होता है, जो रेपसीड होता है, वो उसकी मैक्सिमम प्रोडक्शन होती है कनाडा के अंदर, और कनाडा के अंदर भी कुछ समय पहले ड्रोट हुआ था तो वहाँ पे उसकी प्रोडक्शन भी कम हो गई। सनफ्लावर जो 80 टू 90 परसेंट सप्लाई आती है वो आती है रशिया और यूक्रेन से, वहाँ पे वॉर चल रहा है। तो चाहे आप सोयाबीन की बात करो, कनोला की बात करो, सनफ्लावर की बात करो या पाम की बात करो, इस समय दुनिया में सभी की किल्लत चल रही है। तो इसीलिए इंडोनेशिया ने इसको कर दिया है बैन। ठीक है, लेकिन इंडिया के ऊपर इसका क्या असर होगा? इंडिया भैया पाम ऑयल का सबसे बड़ा इंपोर्टर है और हम लोग 40 परसेंट से ज़्यादा वेजिटेबल ऑयल में सिर्फ पाम ऑयल का ही यूज़ करते हैं। तो हमारे तो जो तड़का लगता था, छोंक बोलते हैं जिसको कई जगह पे, भैया वो तो फीका हो गया ना। कैसे? सिर्फ फीका ही नहीं हुआ, अब जब प्राइस बढ़ेगा, इन्फ्लेशन इंट्रोड्यूस होगा, करेंसी का प्राइस भी यहाँ पे हमारा वैल्यू डाउन जाने वाली है, तो वो सारी समस्याएं भी तो यहाँ पे खड़ी होने वाली हैं, है ना। तो बस यही समस्या है। सॉल्यूशन क्या है? अभी ऐसा कोई सॉल्यूशन नज़र नहीं आता है। ठीक है, तो आने वाले समय में अपने आप को तैयार कर लो। वेजिटेबल ऑयल चाहे वो सोयाबीन हो, पाम ऑयल हो, इसका प्राइस बढ़ने ही वाला है।
हो सकता है इस बैन की वजह से इंडोनेशिया की जो डोमेस्टिक प्रॉब्लम है वो सोल्व हो जाए, लेकिन इंटरनेशनली काफ़ी प्रॉब्लम होने वाली है। तो ये जो है थोड़ी सी न्यूज़ हमें इंडोनेशिया से पता होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आज का जो अगला टॉपिक रहता है वो रहता है energy independent through hydrogen. Important है काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि एग्जाम के पर्सपेक्टिव से तो इंपॉर्टेंट है ही। सीधा सीधा क्वेश्चन पूछेगा आपसे वो। अगर मैं क्वेश्चन यहाँ पे बनाने लगूँ आपके लिए तो कह सकते हैं कि <clears throat> इस तरह से वो आपसे पूछ सकता है that future lies in green energy and hydrogen can play a major role to achieve this. ठीक है, ये तो एक सिंपल सी स्टेटमेंट हो गई। फिर बोलेगा वो in this background, in this background discuss the steps taken by government and challenges faced to this technology. ठीक है, और फिर सजेस्ट सम मेजर्स। ठीक है, suggest some measures as well. Simple सा क्वेश्चन है, 250 वर्ड्स में एंड 15 मार्क्स। ठीक है, future lies in green energy and hydrogen can play major role to achieve this. In this background discuss the steps which are taken by the government. तो स्टेप्स आपको बताने हैं एंड चैलेंजेस फेस्ड इस टेक्नोलॉजी को अडेप्ट करने में, और फिर हम लोग कैसे सोल्यूशन आप सजेस्ट कर सकते हो। सिंपल साधारण सा क्वेश्चन आपको देखने में लग रहा होगा, लेकिन जब लिखने बैठोगे तो आपकी हालत ख़राब होने वाली, I know that, क्योंकि 250 वर्ड्स में थोड़ा कंटेंट ज़्यादा आपको लिखना पड़ता है, तो सोच के लिखना पड़ता है। तो लेकिन ये बना बनाया कंटेंट आज के बिल्कुल editorial सेक्शन में है, बिल्कुल बना बनाया कंटेंट। क्या कहता है देखिए, पहले थोड़ा आपको ये पता होना चाहिए कि सरकार ने कुछ समय पहले एक स्कीम चलाया था जिसे कहा जाता है हाइड्रोजन और ammonia policy, green hydrogen policy और ग्रीन अमोनिया पॉलिसी। तो और हाइड्रोजन, नेशनल हाइड्रोजन मिशन भी सरकार ने 2021 में चलाया है, जिसके तहत हमारा जो कार्बन क्लाइमेट का जो हमारा टारगेट है उसको अचीव करने के लिए हाइड्रोजन को भी हम लोग प्रमोट कर रहे हैं। और अभी आपने देखा होगा सेशन के अंदर पार्लियामेंट्री सेशन हुआ था, तो हमारे जो नितिन गडकरी जी हैं, मिनिस्टर हैं, वो वहाँ पे एक हाइड्रोजन कार के अंदर गए थे। तो वो भी कहीं ना कहीं अब ये मतलब ये एक सिंबॉलिकल है ना कि फ्यूचर में जो है वो हाइड्रोजन से गाड़ियाँ चलेंगी, हाइड्रोजन से बसेस चलेंगी, हाइड्रोजन से ट्रक चलेंगे। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, पेट्रोल डीजल को रिप्लेस करेंगे हाइड्रोजन से, और कोल का तो खैर नामो निशानी खत्म हो जाएगा आने वाले कुछ सालों में। तो ये हाइड्रोजन पॉलिसी बेसिकली सरकार ने बहुत बहुत ही सही समय पे बनाई है।
तो ये चीज़ें हो गई। अब बात यह है कि ये ग्रीन हाइड्रोजन एक्चुअली होती क्या है, इसका बेनिफिट क्या है। देखिए हमारे पास है वाटर, वाटर के अंदर होता है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। तो इसमें से हम लोग क्या करते हैं, हाइड्रोजन को सेपरेट कर देते हैं। तो हमारे पास अबंडेंट हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन की कोई कमी नहीं है, करोड़ों अरबों साल तक चलेगा, इंसान खत्म हो जाएगा तब भी रहेगा। तो हम लोग क्या करते हैं, इस हाइड्रोजन के अंदर करंट पास करते हैं, बेसिकली इलेक्ट्रोलाइजर्स का यूज़ करके, एनोड एथोड कैथोड, वो आपका टेक्नोलॉजी के बारे में पता ही होगा। तो उसके हम लोग क्या करते हैं, हाइड्रोजन सेपरेट हो जाती है, इसको कलेक्ट कर लेते हैं। अब इसको आप एज अ एनर्जी इसका यूज़ कर सकते हो, राइट। तो एक तो वो चीज़ हो गई। दूसरी बात, this fuel can be a game changer for the energy security in India which imports 85%। तो डेफिनेटली हमारा जो 85% जो हम लोग पेट्रोल डीजल इंपोर्ट करते ही हैं, 53% जो नेचुरल गैस है वो भी हम लोग इंपोर्ट करते हैं। तो फ्यूचर के लिए अगर हम लोग हाइड्रोजन का लार्ज स्केल पे यूज़ करेंगे तो ये हमारी डिपेंडेंस कम हो जाएगी, ठीक है जी। उसके अलावा तो क्लीन फ्यूल का यूज़ करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, जो फर्टिलाइजर प्लांट्स वगैरह होते हैं, ठीक है, हम उनके लिए मैंडेटरी कर सकते हैं कि जो आप बिजली बनाओगे वो बिजली आपको हाइड्रोजन से मिलेगी। तो डेफिनेटली क्योंकि जो फर्टिलाइजर प्लांट्स वगैरह होते हैं, जो स्टील प्लांट्स होते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा सी ओ टू रिलीज़ करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे हाइड्रोजन का यूज़ करेंगे, उस बिजली का यूज़ करेंगे जो हाइड्रोजन से बनती है, तो डेफिनेटली हमारे यहाँ पे क्लीन हो सकते हैं, ठीक है। अब यूज़ क्या क्या है इसका, देखिए बहुत सारे बेनिफिट हैं। पहली बात, इसको आप स्टोर कर सकते हो, ठीक है, लार्ज स्केल पे इसका स्टोर कर सकते हो। लॉन्ग हॉल ट्रांसपोर्टेशन के लिए, लॉन्ग हॉल ट्रांसपोर्टेशन का मतलब ये होता है जो ट्रक होते हैं जो 200 किलोमीटर, 400, 500, 1000, 1500 किलोमीटर तक ट्रैवल करते हैं, वो हाइड्रोजन का यूज़ बहुत आसानी से कर सकते हैं। और इससे क्या होगा, हमारा जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वो पूरा डीकार्बोनाइज हो जाएगा, मतलब हम लोग कार्बन का उसका यूज़ नहीं करेंगे, तो क्लीन एनर्जी है, है ना। ये यहाँ पे बड़ी चीज़ है। देखिए उसके अलावा क्या है कि हमारा जो ट्वेंटी थ्री का, ट्वेंटी थर्टी का टारगेट है, है ना, कि हम लोगों को 500 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी से करना है, तो इसमें वो लोग हाइड्रोजन का भी अगर ऐड कर देंगे तो डेफिनेटली हम लोग टारगेट को जल्दी अचीव कर सकते हैं, है ना, वो सबसे बड़ी बात होगी। दूसरा कहता है कि जो नॉर्मल हमारा जो अभी हम लोग पेट्रोल डीजल का यूज़ करते हैं, तो इसको हम लोग किससे रिप्लेस कर रहे हैं, इलेक्ट्रिकल व्हीकल से यूज़ कर रहे हैं, जिसके अंदर जो है आयन लिथियम बैटरी होती है, लेकिन इनका रेंज बहुत ज़्यादा नहीं होता है, है ना, 50-100 किलोमीटर के बाद उसको दोबारा चार्ज करना पड़ता है। लेकिन जो हाइड्रोजन बेस्ड जो इंजन, मतलब हाइड्रोजन बेस्ड जो हमारे व्हीकल्स होते हैं वो 500-700 किलोमीटर तक ट्रैवल कर सकते हैं एक बार में। लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल के लिए आप उसका काम कर सकते हो। यहाँ पे ये बहुत बड़ी चीज़ है। दूसरी बात, कुछ ऐसे सेक्टर हैं हमारे पास जैसे स्टील सेक्टर है, आयरन सेक्टर है, जहाँ पे बहुत मुश्किल हो जाता है वहाँ से कोल को रिप्लेस करना, क्योंकि वो पूरी तरह से लगभग कोल के ऊपर ही डिपेंड करते हैं। तो ऐसे सेक्टर में अगर हम लोग हाइड्रोजन का यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली इंडिया अपने टारगेट को बहुत जल्दी अचीव कर सकता है। और हमारा जो टेरी है, the energy and the resource institution, इसका कहना है कि 2020 के अंदर जो हाइड्रोजन की डिमांड थी इंडिया में वो सेवन सेवन मिलियन मीट्रिक टन थी, जो कि 2050 के अंदर जाके जो है 28 मिलियन मीट्रिक टन हो जाएगी। और अगर हम लोग एक्सपोर्ट भी अगर करने लगेंगे तो यह डिमांड आपका 35 मीट्रिक टन तक जा सकती है। इसका मतलब ये है कि फ्यूचर में हाइड्रोजन की डिमांड यहाँ पे डेफिनेटली बढ़ने वाली है। Hydrogen fulfils the three E's, ये आपको ध्यान रखना है। Three E's of energy road map. पहला ई का मतलब होता है एनर्जी सिक्योरिटी, दूसरे मतलब होता है एनर्जी सस्टेनेबिलिटी, तीसरे मतलब होता है एनर्जी एक्सेस। इस तरह की चीज़ें आपको एग्जाम के लिए बिल्कुल रटी होनी चाहिए। Three E's, three R, five M, ये चीज़ें बहुत काम आती हैं आपके। एनर्जी सिक्योरिटी वो हाइड्रोजन से मिलेगा, एनर्जी सस्टेनेबिलिटी वो भी मिलेगा क्योंकि ग्रीन टेक्नोलॉजी है, और एनर्जी एक्सेस क्योंकि अबंडेंस में है ना हाइड्रोजन। हाइड्रोजन को आपको अमेरिका से इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं है भैया, हमारे यहाँ पे पानी है, आप उसी से कर सकते हो। तो ये तो कुछ बेनिफिट हैं इसके हाइड्रोजन के। लॉन्ग टाइम, लॉन्ग जो है डिस्टेंस ट्रैवल कर सकते हो, स्टोर करना आसान है, सस्ता पड़ता है, क्लीन पड़ता है, हमारा टारगेट अचीव हो सकता है, ये सब इसके बेनिफिट हैं। लेकिन कुछ चैलेंजेस भी हैं। चैलेंजेस ये हैं कि जो हाइड्रोजन मैन्युफैक्चरिंग होती है वो होती है काफ़ी कॉस्टली, ये बात है। तो डेफिनेटली जो कॉस्ट होगी बहुत बड़ा फैक्टर होता है। तो हाइड्रोजन फ्यूल महंगा होगा, ट्रांसपोर्टेशन महंगा होगा, इन्फ्लेशन हो सकता है। तो ये सबसे बड़ा चैलेंज एक्चुअली यहाँ पे होता है। Actually one K G of hydrogen produce करने के लिए आपको कम से कम नाइन लीटर पानी की रिक्वायरमेंट होती है। तो पानी की बहुत खपत होती है। तो वाटर स्कारसिटी की यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, वाटर स्कारसिटी और हाई कॉस्ट, इसको रिड्यूस करना है, ठीक है। तो उसके लिए हमारे पास एक स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, और ये स्ट्रेटेजी हमारी डिमांड लेवल पे भी होनी चाहिए और सप्लाई लेवल पे भी होनी चाहिए। जैसे हम लोग बात करते हैं इन्फ्लेशन की, कि इन्फ्लेशन को कैसे दूर करें, तो डिमांड साइड में इन्फ्लेशन को टैकल अलग से किया जाता है, सप्लाई साइड में अलग से किया जाता है। तो दोनों तरीकों के आपके ऊपर आपको काम करना है। तो पांच स्टेप जो है वो डिमांड को लेके बताए गए हैं और पांच स्टेप जो है वो सप्लाई को लेके बताए गए हैं। तो पहले तो इनकी डिमांड बढ़ानी है, हाइड्रोजन की डिमांड बढ़ेगी तो प्रोडक्शन भी बढ़ेगा, और फिर उसकी सप्लाई बढ़ानी है। डिमांड एक बार बढ़ने लगेगी तो सप्लाई भी बढ़ानी पड़ेगी। तो क्या क्या तरीके हैं, पांच हैं डिमांड वाले, पांच हैं सप्लाई वाले। तो कहता है कि पहली बात तो डिमांड बढ़ाने के लिए जो मैच्योर इंडस्ट्री है हमारे पास, जैसे refining industry, fertiliser industry, steel industry, इनको इंसेंटिव देने की ज़रूरत है। हम इनको बोलेंगे कि भैया आप अगर हाइड्रोजन का यूज़ करोगे तो हम आपको जो है कुछ दो परसेंट का टैक्स कम लगाएंगे। तो डेफिनेटली जब उनको इंसेंटिव मिलेगा तो वो ज़्यादा डिमांड करेंगे हाइड्रोजन की। पहली बात तो ये डिमांड इस तरह से बढ़ सकती है। दूसरी चीज़ कहता है कि जो हमारे ग्रीन स्टील प्लांट होते हैं या सीमेंट प्लांट होते हैं, आप इनको इंसेंटिव दे सकते हो, ठीक है। तो इनको इंसेंटिव दोगे तो, तो दोनों स्टेप ही लगभग एक जैसे ही हैं, लेकिन इसमें फ़र्क ये रहता है कि जो रिफाइनिंग है, फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री है, वो काफ़ी ज़्यादा पहले से ही ग्रीन हाउस गैसेस को रिलीज जो है रिलीज़ करती हैं, तो थोड़ा सा इसमें डिफरेंस यहाँ पे हो सकता है। ब्लेंडिंग आप कर सकते हो, हाइड्रोजन का आप नेचुरल गैस के साथ ब्लेंडिंग कर सकते हो, जैसे हम लोग उसका आ, मिथेनॉल का और इथेनॉल का ब्लेंडिंग करते हैं पेट्रोल के साथ, वैसे ही हम लोग नेचुरल गैस के साथ भी हाइड्रोजन का ब्लेंडिंग कर सकते हैं, तो इससे भी डिमांड बढ़ेगा। दूसरी बात कहता है कि जो फ्यूल स्टेशन होते हैं, जैसे पेट्रोल स्टेशन होते हैं, तो जो फ्यूल स्टेशन होते हैं वो हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं। मान लो आपको दिल्ली से चंडीगढ़ जाना है और आप हाइड्रोजन का यूज़ कर रहे हो और बीच में अगर कोई हाइड्रोजन फिलिंग स्टेशन ही नहीं है तो भैया इसका मतलब आप नहीं खरीदोगे। अगर आपको पता है कि जाने के लिए आप जब एक्सप्रेस वे पर जाते हो, जीटी रोड पर जाते हो, तो आपके पास आपको मिल जाएगा फ्यूल, तो आप डेफिनेटली ज़्यादा डिमांड करोगे। उसके अलावा आप कार्बन टैरिफ लगा सकते हो, आप ऐसी कंपनीज के ऊपर, व्हीकल्स के ऊपर, ऐसी इंडस्ट्री के ऊपर टैरिफ लगा सकते हो, एक्स्ट्रा टैक्स लगा सकते हो जो कार्बन का यूज़ करती हैं। तो जब आप उनके ऊपर टैक्स लगाओगे तो हाइड्रोजन में शिफ्ट होने, होना, होने की कोशिश करेंगी। तो इन सारे तरीकों से आपकी डिमांड बढ़ सकती है हाइड्रोजन की। लेकिन अब डिमांड बढ़ गई, लोग मांग रहे हैं, लेकिन आपके पास है ही नहीं, वो भी दिक्कत है। तो सप्लाई भी तो बढ़ानी है ना भैया। अब सप्लाई कैसे बढ़ा सकते हैं, देखिए सरकार ने जो है 2018 में एक प्रोग्राम चलाया था जिसे कहा जाता है सतत, sustainable alternative towards affordable transportation. तो इसमें क्या होने वाला है, इसमें ये होता है बेसिकली कि हम लोग हाइड्रोजन, हमारी जो बायोगैस होती है, बायोगैस, बायोगैस को तो आपको पता ही है ना, जो गोबर गैस, बायोगैस, जितने भी हमारे पास प्रोडक्ट होते हैं उनका हम लोग बायोगैस बनाते हैं। तो बायोगैस को क्या हम लोग हाइड्रोजन में कन्वर्ट कर सकते हैं क्या? ठीक है, इस टेक्नोलॉजी के ऊपर हमें काम करना पड़ेगा। अगर हम लोग देखिए इंडिया के अंदर बहुत बहुत ज़्यादा बायोगैस है, इवन दुनिया में इंडिया नंबर वन पे है बायोगैस के पोटेंशियल में। तो पहले हम लोग बायोगैस बनाएंगे, बायोगैस से हम लोग हाइड्रोजन बनाएंगे। ये अगर हम लोग ऐसा करेंगे तो सप्लाई को दूर किया जा सकता है। दूसरी बात, जो अभी जो छोटी छोटी टेक्नोलॉजी इस डिपार्टमेंट में आ रही हैं, इस पूरे इंडस्ट्री में आ रही हैं, हम उनको कमर्शियलाइज कर सकते हैं रादर देन सिर्फ एक्सपेरिमेंट के तौर पे। रिसर्च एंड डेवलपमेंट आप बढ़ा सकते हो, बढ़िया बढ़िया टेक्नोलॉजी लेके आइए जो जिससे कॉस्ट कम होगा, है ना, कॉस्ट कम होगा तो डेफिनेटली सप्लाई भी बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा, वो सारी चीज़ें आप कर सकते हो। प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव के अंदर इसको आप इंक्लूड कर सकते हो, जैसे हम लोगों ने टेक्सटाइल के लिए किया है, सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के लिए किया है, सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री के लिए किया है, वो स्कीम में हम लोग हाइड्रोजन का भी इंक्लूड कर सकते हैं। उसके अलावा कहता है प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग, तो बैंक वगैरह जो क्रेडिट देते हैं जैसे education, health, poor and all that, उसमें आप हाइड्रोजन में भी को भी प्राइमरी सेक्टर लैंडिंग के अंदर ऐड कर सकते हो, जिससे इस सेक्टर को ज़्यादा से ज़्यादा क्रेडिट मिलेगा और नई नई टेक्नोलॉजी हमारे सामने आ सकती है। तो ये और गति शक्ति जो हमारा मास्टर प्लान है उसके अंदर भी हाइड्रोजन का यूज़ कर सकते हैं। देखिए ऐसा तो नहीं है कि आने वाले दो चार पाँच साल में हाइड्रोजन टेक्नोलॉजी बहुत अडेप्ट कर ली जाएगी, हो सकता है ट्वेंटी फिफ्टी तक, ट्वेंटी सिक्सटी तक, ट्वेंटी सेवेंटी तक, है ना, हाइड्रोजन का यूज़ थोड़ा बहुत हम लोग ठीक ठाक तौर पे करने लगेंगे। तो ये फ्यूचर टेक्नोलॉजी है, फ्यूचर एनर्जी सोर्स है, अभी प्रेजेंट में पाँच दस सालों में कुछ होने वाला नहीं है, लेकिन स्टेप तो हमें आज ही लेने पड़ेंगे ना, और इसीलिए सरकार जो है इस तरह के स्टेप ले रही है और उसको अडेप्ट करने के लिए प्रयास कर भी रही है, ताकि ट्वेंटी सेवेंटी तक हमारा जो नेट जीरो है हम उसको अचीव कर सकें और आत्मनिर्भर भी हो सकें एनर्जी के मामले में, दूसरे के ऊपर डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा। तो फ्यूचर में बेसिकली हम लोग यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो ये पूरे का पूरे आर्टिकल में हम लोगों ने कई चीज़ें पढ़ी कि, कि ग्रीन ये हाइड्रोजन होता क्या है, इसका हमें क्या क्या बेनिफिट होता है, इसके अंदर कौन कौन से चैलेंजेस आते हैं और कैसे हम लोग स्टेप ले सकते हैं इसको अडेप्ट करने के लिए और इसके चैलेंजेस को दूर करने के लिए। एकदम शानदार ज़बरदस्त आर्टिकल है, बिल्कुल बना बनाया कंटेंट आपके सामने है। कम से कम मैं रिकमेंड करूंगा इस वीडियो को सुनने के बाद भी इस आर्टिकल को आप कम से कम दो बार पढ़ें, फिर जो है आप यहाँ पे आंसर लिख सकते हो। तो यही था आज के लिए, लेकिन आपको मैं बताता चलूँ कि सिर्फ दो दिन बचे हुए हैं और इस दो दिन में आपने क्या करना है। अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो फाउंडेशन कोर्स में तो आप ज़रूर लीजिए। व्हाट्सएप नंबर आपको दिया हुआ है, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाकर आप क्लिक करिए और पूरा इन्फॉर्मेशन भरिए, फॉर्म फिलअप कीजिए और फाउंडेशन कोर्स को ज्वाइन करें। हज़ार प्लस से ज़्यादा घंटे की हम लोग यहाँ पे क्लास देने वाले हैं। पर्सनल मेंटरशिप प्रोग्राम भी रहेगा, फैकल्टी के साथ वन टू वन आप डिस्कशन कर सकते हो, प्रॉपर गाइडेंस के साथ। Prelims के लिए टेस्ट सीरीज, मेंस के लिए टेस्ट सीरीज, एसए के लिए टेस्ट सीरीज। बेसिकली कहने का मतलब ये है कोई भी डायमेंशन ऐसी नहीं है जो हम लोग टच नहीं करेंगे, सब कुछ आपका ज़बरदस्त तरीके से लास्ट टॉपिक तक भी कवर करवाया जाएगा। तो फाउंडेशन कोर्स आप ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन करें। थोड़ा सा समय आपके पास रह गया है तो इसको थोड़ा सा जल्दी करें, अभी डिले नहीं करना है। तो अब तक जो सोचना था आप डिसीजन मेरे ख्याल से बना लिया होगा। तो मिलते हैं क्लासरूम के अंदर। उसके अलावा हमारा एक करंट अफेयर का कॉम्प्रहेंसिव प्रोग्राम भी चल रहा है जो कि हम लोग सेवन्थ ऑफ मई से लॉन्च करने वाले हैं और आठ हज़ार के लगभग ये रहेगा। और हर सैटरडे को जो है रात के आठ बजे से ग्यारह बजे तक आपकी क्लासेस यहाँ पे होने वाली हैं। रिकॉर्डेड वीडियोस आपको मिलेंगी, क्विज मिलेगा, मैगजीन मिलेगी, तो मतलब पूरा करंट अफेयर बेसिकली यहाँ पे कवर करवाया जाएगा। तो यही था दोस्तों आज के लिए। आई होप आपको आर्टिकल और आज का एनालिसिस समझ में आया होगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, नीचे कमेंट सेक्शन में भर भर के कमेंट करें, ठीक है, अपने दोस्तों को रिकमेंड करें और अपनी प्रिपरेशन को एक स्टेप आगे लेके जाएं। इसी के साथ thank you very much, all the best, जय हिंद।